आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question यहाँ पे बोल रहा है which of the following statement is true, कौन सी स्टेटमेंट इनमें से ट्रू है। ऑप्शन वन है vessels are multicellular and with wide lumen, मतलब वेसल्स जो होते हैं मल्टी सेलुलर हैं एंड उनका ल्यूमन वाइड होता है। ऑप्शन टू बोला tracheids are multicellular, tracheids multicellular है एंड उनका नैरो ल्यूमन होता है। ऑप्शन थ्री बोल रहा है वेसल्स आर यूनिसेलुलर, यानी वेसल्स यूनिसेलुलर होते हैं एंड उनका नैरो ल्यूमन होता है। ऑप्शन फोर बोल रहा है ट्रैकीड्स आर यूनिसेलुलर, यानी ट्रैकीड्स यूनिसेलुलर होते हैं एंड उनका ल्यूमन बहुत वाइड होता है। तो पहली बात तो ये जो वेसल्स एंड ट्रैकीड्स की हम लोग बात कर रहे हैं ये किसका पार्ट होते हैं, ये जाइलम का पार्ट होते हैं। प्लांट में होते हैं जाइलम, उनके मेन पार्ट जो होते हैं वो होते हैं वेसल एंड होते हैं tracheids, vessel and tracheids. Xylem का क्या काम क्या होता है, जो मेन काम होता है वो होता है वाटर का ट्रांसपोर्ट करना, वाटर ट्रांसपोर्टेशन का काम होता है। तो ये दो मेन एलिमेंट से होता है, वेसल एंड ट्रैकीड्स से। तो अब इनका थोड़ा सा डिफरेंस समझते हैं कि वेसल क्या होते हैं एंड ट्रैकीड्स क्या होते हैं। तो वेसल तो जैसे नाम से ही पता चल रहा है वेसल लाइक स्ट्रक्चर होता है। सबसे पहले तो हम डायग्राम देखेंगे, ऐसा इनका स्ट्रक्चर होता है, वेसल की तरह ही दिखते हैं बिल्कुल ये ऐसे, ठीक है। परफोरेटेड वॉल्स होती है इनकी, ऐसे दिखती हैं, यानी मल्टी सेलुलर होते हैं अंदर से। जबकि ट्रैकीड्स जो होते हैं ऐसे पतले दुबले से ऐसे होते हैं ट्रैकीड्स, ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर होता है। टेपरिंग एंड्स बोलते हैं इनको। और ये जो होता है सिंगल, सिंगल सेल से बनते हैं ट्रैकीड्स। तो ये तो हो गया हमारा डायग्राम दोनों का। थोड़े कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं। वेसल्स जो होते हैं ये मल्टी सेलुलर होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं यानी मल्टीपल सेल से मिलकर के बने हुए होते हैं। जबकि ट्रैकीज जो है ये सिंगल सेल से बने हुए होते हैं, सिंगल सेल ही लॉन्गेट कर जाती है तो ऐसी दिखती है। इसका मतलब इनको क्या बोलते हैं, यूनी सेलुलर बोला जाता है। एक और इनका मेन कैरेक्टरिस्टिक है कि ये देख रहे होंगे कि यहाँ पे जो है ल्यूमेन लिग्निफाइड होती है। पहली बात तो इनकी जो वॉल्स होती है दोनों की ही लिग्निफाइड होती है, बट क्योंकि वेसल्स की जो होती है मोर थिकली लिग्निफाइड होती है तो इसका काम क्या होता है, सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है। ये सब प्लांट का, अ, वाटर ट्रांसपोर्ट में तो हेल्प करवाता ही है, बट ये सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है प्लांट को। जबकि इसकी भी लिग्निफाइड होती है, लिग्निफाइड वॉल्स होती हैं, बट ये सपोर्ट प्रोवाइड नहीं करा पाता। इसको तो खुद को सपोर्ट की ज़रूरत है, तो ये दूसरे प्लांट को क्या सपोर्ट करवाएगा, है ना। तो सपोर्ट नहीं करवा पाता, सॉरी इधर सपोर्ट नहीं करवा पाता। अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स की। ये जो एंजियोस्पर्म्स में होता है, मेनली एंजियोस्पर्म्स में पाया जाता है, मोस्ट ऑफ द जिम्नोस्पर्म्स में नहीं होता, जिम्नोस्पर्म्स में प्रेजेंट नहीं होता। जबकि ये जो होता है एंजियो में भी प्रेजेंट होता है एंड जिम्नो में भी प्रेजेंट होता है ट्रैकीड्स।
एक और इनका मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है वो है ये दिख रहा है कि इसमें जो ल्यूमेन है, जो अंदर का पार्ट है, वो कितना वाइड है, जबकि इधर तो दिख भी नहीं रहा है ना। तो ये होता है वाइड ल्यूमेन होता है, वाइड ल्यूमेन होता है किसका, वेसल का, एंड इधर नैरो ल्यूमेन होता है, नैरो ल्यूमेन होता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है हमारे वेसल एंड ट्रैकीड्स के। ऑप्शंस देखते हैं अब। वेसल्स आर मल्टीसेलुलर, मल्टीसेलुलर होते हैं and with wide lumen, wide lumen भी होता है, ये करेक्ट हो गया। ऑप्शन टू बोले ट्रैकीड्स जो होते हैं, ये वेसल्स की बात हो रही थी, ट्रैकीड्स जो होते हैं वो मल्टीसेलुलर, मल्टीसेलुलर तो नहीं होते, सिंगल सेल्ड होते हैं, unicellular and with narrow lumen, इनका जो ल्यूमेन होता है नैरो होता है, ये करेक्ट है। वेसल्स आर यूनिसेलुलर, यूनिसेलुलर नहीं होते एंड नैरो ल्यूमेन भी नहीं होता, एंड ट्रैकीड्स जो होता है यूनिसेलुलर होता है बट उनका वाइड ल्यूमेन नहीं होता। तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन हमें सही दिख रहा है जो कि हो गया ऑप्शन नंबर वन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।